प्रिधान मंत्री आज बाढ़ पीड़तों के साथ उनका दर्द बाटने खुच श्रीनगर में मौजूद रहेंगे। पिशले महीने आई बाढ़ से प्रभावित लोगों को उमीद है कि प्रधान मंत्री रहतकारियों के लिए कोई बड़ी घोशना कर सकते हैं। दिपावली पर हाथसों को रोकने के लिए दिली फायर सर्विस ने खास इंतिजाम किये। राश्ट्री रालधानी क्षेतर में 56 फायर स्टेशनों पर 200 से ज्यादा फायर इंजन तैनात रहेंगे। दिपावली के मौके पर स्वास्थी विशेशग्य दमे और दिल के मरीजों को पठाखों से दू रहने की दे रहें हैं सला। योहार में गंभीर बिमारी से ग्रस्थ लोगों को पठाखों से दू रहने की दी गई हिदायत। सीविय की विशेश अपरात शाखा ने कल करोणों रुपे के सारदा गोटाले में अपना पहरा आरोप पत्र दायर किया। एजनसी ने करीब चार महीने पहले उच्चतन न्यायले के निर्देश अनुसार मामले की जाच शुरू की थी। राश्ट्री सुरक्षा सलाहकर अजीद जोवाल ने कल अफगानिस्तान के राश्ट्रपती अश्रफगानी और मुख्य कारिकारी अधिकारी अब्दुला अब्दुला से मुलाकात की। उन्होंने एक मजबूत लोकतांत्रिक एवं समरिद रेष के निर्माण में भारत की प्रतिवधता एक बार फिर जताई। कनाड़ा की संसत के भीतर और बाहर कल दोनों जगों पर गोली बारी हुई है। इस घटना में एक सैनिक और एक बंदूग धारी मारे गए। प्राज़ानी उटावा स्थित पार्लिमेंट हिल पर उस वक्त हमला हुआ जब राइफल लिए एक व्यक्ती ने राश्ट्री युद समारक पर खड़े एक सैनिको गोली मारती। प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी एक बार फिर रेडियो के जर्ये लोगों से रूबरू होंगे। आगामी 2 नमबर को All India Radio के सभी चानलों पर मन की बात कारिकर्म के जर्ये प्रधान मंत्री लोगों से बात करेंगे।